तो चलिए बनाते हैं मिंटों में स्वाजिशन मोदक यहाँ पर हमने लिया है एक कटोरी मूफली इससे हम बारी करके पीस लेंगे इसे आपको छिलके सही ती पीस ना है इसे वने बारी करके पीस लिया है यहां पर हमने एक कड़ाई में मूफली का यह पौडर डाल दिया है और मीडियो फ्रेम पे इसे हम चलाते वे भूनेंगे 6-7 मिनिट के लिए जब इसमें से हल्ग किसी खुश बाने लगे तो आप गैस को बंद कर दीजेगा यहां पर यह भून के तेयार हो चुकी है इसे हम निकाल के यहां पर हम लेंगे इक बॉन में इसेवा कोला आधी-कड़ोची जादा है थोड़ा से काजु और बदाम औरकिषमी इनको भारी करके काट लिया है इसका इस का एकमने मिंशन तियार कर लिया है बड़ी आसा अब यहां पर हम इसमें डालेंगे थोड़ाई पॉड़िंग कर सकते हैं, मुफली में यहां पर हमने चीनी दाल ली है और इलाची का पॉड़र डाल देंगे इसमे लाची को इने मिक्स कर देंगे, यहां पर हम लेंगे एक चमर देशी घी और तीन से चमर देने लेंए नॉर्मल टेम्पिरच्ठर का दूर, इसे आप अच्छी से आप अच्छा से मिक्स कर लीजेए लृवce्ड कर लिया है, यहां पर लिया है मकःने मकःनी को पीस लिया था, दरदरस॥ स्था, इनको भी पीस कर दिया है यहां पर हमारा यह पूरा मिशन बनके त्यार हो चुका है मोदक बनाने के लिए मिंटों में आपके बनके त्यार हो जाएंगे यहां पर आपको थोड़ा सा इसको ग्रीज कर लेना है जो मॉल्ट है और इसमें हम इस फिलिंग को डाल देंगे अचीता से आपको खोएके हमने यहां पर बनाए है मुफली और गोले से मोदक जो आपकी मिंटों में बनके तियार हो जाएंगे आप देखे कितना हमने इसको दबा दबा के भड़ लिया है जिससे पूरी इसकी अच्छी से शेप आ जाए यहां पर बनके मोदक की आप इसे प्रेस करके अच् बने वाले मोदक बनाए है जिसमें बहुत सारी ड्राइफ़ोग जिसमें काटके डाल दी है कितनी बढ़िया हमारी मोदक की शेप बनके आ चुकी है अब बहुत ही टेस्टी लगते हैं वाले मोदक खाने में आपको लगेगा कि मुफली का टेस्ट थोड़ा सा करवा आएग चलता है आपने मुफली से बनाये मोदक बहुत ही टेस्टी मोदक बनके आए हैं आप उनको ने भूले जिए का चिता से तो उनसमें बिल्कूल भी मुफली का टेस्ट का पता नहीं चलता है कि ऐसे हम इसको दबा दबा के अच्छे से भढ़ लेंगे मिन्टों में हमारे बढ़िया से मोगख बनके त्यार हो चुके हैं, बिना मावे की और इना किसी और अलग सी चीज के मिल्क पौॉडर के बिना, देखे कितनी जल्दी बनके हां बहुती तेस्टी लगे हैं, बहुत हेल्दी है मुदक खाने में तो आप यह वाले मुदक जरूर बनाईए और हमें बताईएगा आपको यह रेस्पी कैसी लगी